Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज का जो वीडियो है आप लोगों के सजेशन से ही लिया है मैंने इसके टॉपिक को, और आज का टॉपिक है क्यों constitutional medicine ही किसी भी बीमारी को जड़ से मिटा सकती है। बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड थे इस बात को जानने के लिए कि कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट क्या होता है और क्यों ज़रूरी होता है कि आपको constitutional treatment ही लेना है, और आपको कैसे पता चलेगा कि जो मेडिसिन आप होम्योपैथी के ले रहे हैं क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनल है। Constitutional medicine कौन-कौन सी बीमारियों में काम करती है और कब हम constitutional medicine के अलावा कोई दूसरी मेडिसिन ले सकते हैं, क्या हम constitutional medicine के साथ कोई दूसरी मेडिसिन ले सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और बहुत लेंदी टॉपिक भी है और बहुत बड़ा टॉपिक भी है। तो इस वीडियो को मैं दो पार्ट्स में डिवाइड करूंगी। आज का जो पहला पार्ट रहेगा वीडियो में, उसमें मैं डिस्कस करूंगी कि constitutional medicine क्यों ज़रूरी होता है बीमारी को जड़ से मिटाने के लिए। जो दूसरा पार्ट इसके, इसका वीडियो का रहेगा उसमें मैं बताऊंगी कि constitutional medicine कैसे निकाली जाती है, कैसे पता चलता है कि किसको कौन सी constitutional medicine देनी है। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम जानते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल ट्रीटमेंट या constitutional medicine क्या होती है। तो कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब समझते हैं तो कॉन्स्टिट्यूशन होता है बनावट। आपके शरीर की बनावट के हिसाब से जो मेडिसिन होती है उसको हम बोलते हैं constitutional medicine. अगर हम बात करें कि इसका इंपॉर्टेंस क्या होता है होम्योपैथी में, तो एक लाइन में अगर मैं बताना चाहूँ तो होम्योपैथी की रीढ़ की हड्डी यानी स्पाइनल कॉर्ड होती है constitutional treatment. अगर आपने कोई भी ट्रीटमेंट स्टार्ट किया और आपको constitutional treatment मिल रहा है तभी आप अपनी बीमारी की जड़ तक पहुंच जाएंगे। तो फ्रेंड्स, होम्योपैथी में मोस्टली क्यों आते हैं लोग, उनका दो ही रीज़न होता है जिसके कारण लोग होम्योपैथिक अप्रोच करते हैं। पहला ये कि कोई बीमारी अगर उनको बार-बार हो जाती है, ट्रीटमेंट लेने के बाद एक साल दो साल तक वो ठीक थे लेकिन बीमारी वापस आई। बहुत सारी ऐसी बीमारियां होती हैं जो रिलैप्स करती रहती हैं, बार-बार आती रहती हैं। और दूसरा क्या इंपॉर्टेंट रीज़न होता है जिसके कारण लोग होम्योपैथी में आते हैं, वो ये होता है कि अगर किसी बीमारी का कोई इलाज नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि मॉडर्न सिस्टम के डॉक्टर आपको मना कर देते हैं कि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं है, आपको सारी उम्र ही दवाई खानी पड़ेगी। तो फ्रेंड्स, constitutional treatment को मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगी जिससे आपको पूरी तरह से समझ में आएगा कि ये constitutional treatment होता क्या है। फॉर एग्जाम्पल, कोई पेशेंट है, आ, कोई पेशेंट है, उसका नाम रख लेते हैं, चलो मोहन रख लेते हैं। तो कोई मोहन नाम का पेशेंट है जिसको अस्थमा है। अब अस्थमा है उसको और वो दो डॉक्टर के पास जाता है। एक डॉक्टर उसके साथ बैठता है और उसकी पूरी हिस्ट्री लेता है, फर्स्ट से लेकर लास्ट तक कि आपको अस्थमा कब से है, कब कब होता है, कब प्रॉब्लम होती है, क्या आपकी फैमिली में किसी को अस्थमा था। बहुत तरह के क्वेश्चंस पूछता है, मल्टीपल क्वेश्चंस पूछता है और एंड में आपको क्या देता है वो एक दवाई, वो होता है आपका constitutional treatment. दूसरा डॉक्टर है आपके साथ, आपने उसको बताया कि मुझे अस्थमा की प्रॉब्लम होती है, एक सिम्टम के ऊपर उसने तीन चार दवाई बता दी। तो फर्क क्या है ए और बी डॉक्टर में? ए डॉक्टर ने बहुत सारा पूछा लेकिन एंड में आपको एक दवाई दी। बी डॉक्टर ने आपसे कुछ नहीं पूछा और एक ही सिम्टम पे आपको चार दवाई दी या तीन दवाई दी। तो यहाँ पे डिफरेंस आ जाता है। यहाँ पे आपको समझ में आता है कि जिस डॉक्टर ने आपको समय दे करके सब कुछ जान करके सब कुछ समझ करके आपको एक दवाई दी है, वही आपका constitutional treatment होता है।
जिस डॉक्टर ने सिर्फ बीमारी के नाम पर आपको दवाई दे दी वो कॉन्स्टिट्यूशन ट्रीटमेंट नहीं होता है और उसमें आपको कभी भी जड़ से आपकी बीमारी नहीं जा सकती है। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं, लोगों के मन में क्वेरी आती है कि जो एक दवाई जो सिलेक्ट की गई है वो कैसे काम करेगी या कैसे इतनी बड़ी बीमारी को वो जड़ से हटा सकती है। तो फ्रेंड्स, जो हमारी बीमारी होती है, कोई भी बीमारी हमको तभी होती है जब हमारे अंदर की शक्ति कमज़ोर पड़ती है, हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर पड़ता है। अगर हमारा इम्यून सिस्टम सही है तो हमको कोई बीमारी हो ही नहीं सकती है। तो जो छोटी सी constitutional medicine आपको मिली है वो क्या करेगी, वो आपके शरीर के अंदर जाएगी और जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है उसको एनर्जी देगी, उसको बूस्टअप करेगी कि निकलो बाहर और फाइट करो अपनी डिजीज से। तो वो क्या करेगी, वो हमारे शरीर को इस काबिल बनाएगी कि वो बीमारी से लड़ सकता है। अब जो दूसरे डॉक्टर ने तीन चार आपको मेडिसिन बता दी हैं कि अगर आपको खांसी आती तो आपको ये लेना है, आपको सांस चढ़ती तो आपको ये लेना है, आपको वीकनेस लगती तो आपको ये लेना है, वो आपके ऑर्गन्स पे काम करेगी, सभी पर्टिकुलर ऑर्गन्स पे काम करेगी। लेकिन एक दवाई जो आपको दी गई है वो एक तरह एक साथ ही पूरे शरीर पर काम करेगी और आपके इम्यून सिस्टम को बूस्टअप करेगी। जो कॉन्स्टिट्यूशन ट्रीटमेंट होता है उसका जो असर होता है वो काफ़ी लंबा रहता है और पूरी तरह से उसका इलाज होता है। जो आपका ये बी ट्रीटमेंट था उसमें आपको हो सकता है कि थोड़े समय तक आपको रिलीफ लगे, आपको लगे कि हाँ अभी तो मुझे दम उतना नहीं घुट रहा है, अभी तो मुझे ठीक है, मेरा बॉडी भी ठीक है, मुझे वीकनेस भी अभी कम लग रही है। लेकिन ये जितना भी आपका ट्रीटमेंट है, जब तक आपका ट्रीटमेंट चल रहा है तभी तक आपको बेटर लगेगा। तो यहाँ से आपको पता चल सकता है, अगर आप किसी भी डॉक्टर से ट्रीटमेंट अपना ले रहे हैं तो यहाँ से आपको पता चल सकता है कि कौन सा डॉक्टर है जो आपको कॉन्स्टिट्यूशन ट्रीटमेंट दे रहा है, कौन सा डॉक्टर है जो आपको मिक्स ट्रीटमेंट दे रहा है या गैर homeopathic treatment दे रहा है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको डिस्कस करनी है, आपको जाननी है कि ये जो homeopathic treatment आपने लिया, आपने एक आपके प्रवृत्ति के हिसाब से या फिर प्रकृति के हिसाब से आपको एक मेडिसिन जो बताई गई है, क्या इसके साथ आप कोई दूसरी मेडिसिन ले सकते हैं? तो यस फ्रेंड्स, आप इसके साथ दूसरी मेडिसिन भी ले सकते हैं, लेकिन उसकी जो पोटेंसी होनी चाहिए उसके साथ मैच नहीं होनी चाहिए। उसकी जो पोटेंसी होनी चाहिए लोअर पोटेंसी होनी चाहिए। आप इस मेडिसिन के साथ कोई मदर टिंचर या कोई पेटेंट मेडिसिन, पेटेंट मेडिसिन मैं बिल्कुल भी पेशेंट्स को नहीं देती हूँ तो यहाँ पे मेंशन भी नहीं करूँगी मैं। तो आप उसके साथ कोई भी मदर टिंचर ले सकते हैं जो कि आपको सिम्टोमेटिक रिलीफ दे सकती है, आपकी जो तक, तकलीफ है उसको एकदम से थोड़ी देर के आराम दे सकती है, क्योंकि बहुत देर तक आप बिल्कुल ट्रबल में भी नहीं रह सकते हैं। तो constitutional medicine के साथ कोई एक मेडिसिन जो आपके सिम्टम्स के ऊपर काम करती है उसको भी दे सकते हैं। तो यहाँ से आपको समझ में आया, क्योंकि जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं हमारे शरीर में वो हमारे इम्यूनिटी के कारण होती है। हमारी इम्यूनिटी अगर ख़राब हो जाती है तो उसके कारण ही होती है। एक और इंटरेस्टिंग कैटेगरी है फ्रेंड्स, वो है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। बहुत सारे लोग, क्योंकि एलोपैथी में ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का कोई भी इलाज नहीं है, तो बहुत सारे पेशेंट्स सिर्फ homeopathy में आते हैं। जो पेशेंट्स homeopathy में पहले आ जाते हैं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स का बहुत लंबा टाइम ड्यूरेशन नहीं वेस्ट करते हैं, उनको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की मेरे सेपरेट वीडियो है, मैंने उसमें बताया है कि कितनी तरह के ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होते हैं। तो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स वही होते हैं जिसमें आपका इम्यून सिस्टम उल्टा चलता है, रिवर्स चलता है, अपने शरीर को नुकसान पहुंचाता है।
तो इसमें भी अगेन हमारी constitutional medicine काम आती है, हमारे इम्यून सिस्टम को सीधा करती है, हमारे इम्यून सिस्टम को सही डायरेक्शन पे लेके जाती है। और बड़ी से बड़ी autoimmune disorder, even myasthenia gravis जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, या अल्सरेटिव कोलाइटिस या जोगन सिंड्रोम या मल्टीपल स्क्लेरोसिस जैसी प्रॉब्लम में भी homeopathic medicine से आराम मिलता है। और फ्रेंड्स एक क्वेरी यहाँ पे आती है कि क्या हमेशा constitutional medicine ही लेना होता है? तो फ्रेंड्स अगर आपका जो इम्यून सिस्टम है पूरी तरह से वीक हो चुका है, उसमें कोई जान नहीं बची है, उसको बूस्टअप नहीं किया जा सकता है, पैथोलॉजी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, बीमारी बहुत अंतिम स्टेज पे आ गई है, कैंसर आपका लास्ट स्टेज में आ चुका है, ऐसी कंडीशंस में जब आपके पास समय नहीं है, कुछ ऐसी इमरजेंसी कंडीशन आ गई है जैसे कि बर्न के केस में या चोट लगने के केस में, तो ऐसे केसेस में हम constitutional medicine को एक पॉज दे सकते हैं और उसके साथ हम दूसरी मेडिसिन स्टार्ट कर सकते हैं, उसको हम दे सकते हैं। तो constitutional medicine किसी भी बीमारी के जड़ में जाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट homeopathic medicine है जो बहुत अच्छा रिजल्ट देती हैं, जैसे कि लाइकोपोडियम है, नक्स वोमिका है और मेटालिकम मैंने बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ किया है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। नेट्राम्यूर है, सीपिया है या फॉस्फोरस है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन है जो मोस्ट फ्रिक्वेंटली आपकी एक constitutional medicine की तरह निकल के आती हैं। आपने पेशेंट को एक बार कॉन्स्टिट्यूशन ट्रीटमेंट पे डाल दिया, उसके बाद जैसे कोई और दूसरी प्रॉब्लम आती है तो उसके अकॉर्डिंग लोअर पोटेंसीज में दूसरी मेडिसिन भी स्टार्ट कर सकते हैं। बट अगेन आपको कॉन्स्टिट्यूशन ट्रीटमेंट के साथ में कोई भी मेडिसिन जब तक ज़रूरी नहीं हो तब तक आपको नहीं लेना है। Constitutional medicine को लेने का तरीका जान लेते हैं। तो इसको आपको मोस्टली ग्लोब्यूल फॉर्म में लेना होता है, क्योंकि जब हम ग्लोब्यूल्स लेते हैं यानी कि जो छोटी छोटी वाइट कलर की जो गोलियां होती हैं उसमें मेडिसिन को डाल करके जब लेते हैं तब हमारी टंग पे काफ़ी देर तक वो रहती है। हमारी homeopathic medicine टंग से ही अब्जॉर्ब होकर के अलग अलग पार्ट्स में पहुंचती है, हमारे हमारे सिस्टम में जाती है। तो उस ग्लोब्यूल्स को हमको लेना है, ग्लोब्यूल्स को डालना है। और कई बार ये मेडिसिन का जो रेपिटेशन होता है constitutional medicine का जल्दी जल्दी होता भी नहीं है। कोई मेडिसिन है जो आपको हफ्ते में एक बार लेनी होती है, कोई है जो पंद्रह दिन में एक बार लेनी होती है। इवन कुछ ऐसे नोसोड वाली मेडिसिन हैं जो आपकी अगर constitutional medicine बन के आती है तो आपको दो दो तीन तीन महीने छः छः महीने पर रिपीट करनी होती हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग मेडिसिन होती हैं और बहुत ज़्यादा अच्छा एक्शन इनका रहता है। तो इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर constitutional medicine आपको निकालनी है तो कैसे निकाला जाता है, क्या क्या सिम्टम्स लिए जाते हैं, क्या क्या सिम्टम्स छोड़े जाते हैं, क्या एक इंसान की एक ही constitutional medicine हमेशा रहती है, सब कुछ हम जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो फ्रेंड्स आज का जो वीडियो था आई होप कि आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.